हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि पंचायत स्तर पे डेटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पे जो है भर्ती होना चाहते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि ग्राम स्वराज योजना के तहत जो भी पंचायत है उसमें जो है डेटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पे लगभग तीन सौ उनतीस पदों पे जो है भर्ती होने वाली है, जिसकी जानकारी हमने जो है बहुत पहले कवर किया था, आपको बताया भी था कि लेखपाल सह IT सहायक का जो भर्ती आएगा ना, उसी में जो है आपका डेटा एंट्री ऑपरेटर का जो है तीन सौ उनतीस पदों पे भर्ती आएगा। तो अभी आप सभी जानते हैं कि लेखपाल सह IT सहायक के पदों पे जो है भर्ती का जो शॉर्ट नोटिस है उसको जारी कर दिया गया है। आप जो है पंद्रह अप्रैल से जो इसका फॉर्म भर पाएंगे, बारह अप्रैल को जो इसका नोटिफिकेशन डिटेल्स में आ जाएगा और एक महीने तक जो है आप ऑनलाइन मोड में फॉर्म को भरेंगे। तो आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कहा कि ठीक है, लेखपाल का तो भर्ती आ गया, लेकिन डेटा एंट्री ऑपरेटर का जो पदों पे भर्ती होने वाली है तीन सौ उनतीस पदों पे, जो कि हर एक पंचायत में भर्ती होने वाली है, मतलब पहले से जो है कुछ पंचायत में डीओ के रूप में काम कर रहे हैं, लेकिन कुछ पंचायत में जो है पोस्ट खाली है, तो उन पदों पे भर्ती कब होगी उसका जो है कोई डिटेल्स जानकारी है तो बताइए। सो आज की इस वीडियो में इसके रिलेवेंट जो है सभी जानकारी आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैंने जो है बहुत पहले वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया था कि बिहार का जो भी पंचायत है उसमें जो है लेखपाल सह IT सहायक के पदों पे तो भर्ती होगी ही होगी, साथ ही डेटा एंट्री ऑपरेटर के जो है पदों पे भर्ती होगी। तो बिहार ग्राम स्वराज सोसाइटी योजना के तहत आप सभी जानते हैं कि टेंडर निकाला गया था, तो टेंडर वाला जो है नोटिस मेरे पास है, जिस पे देखेंगे जो अकाउंटेंट कम IT assistant है, यानी कि जो लेखपाल सह IT सहायक है, उनका जो है पोस्ट यहाँ पे दिया गया था कि इसमें जो है एक एक जो है पंचायत में काम करेंगे, एक एक जो है ब्लॉक में काम करेंगे और दो दो जो है डिस्ट्रिक्ट में काम करेंगे। ठीक है, तो टोटल आप यहाँ पे देखेंगे तो बोला गया था कि पंचायत में छः हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पे भर्ती होगी, पाँच सौ तैंतीस जो आपका प्रखंड में होगा, ठीक है, और उसके बाद छिहत्तर जो पोस्ट है ना आपके ज़िले में भर्ती होंगे लेखापाल सह IT सहायक के। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप में से काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि ऑनलाइन जो है कंपटीशन की तैयारी करना चाहते हैं या फिर करते भी हैं, और उनको जो एक अच्छा प्लेटफॉर्म चाहिए जिसके माध्यम से अच्छा खासा उनको डिस्काउंट भी मिले और साथ ही साथ अपना जो तैयारी है बहुत ही अच्छे ढंग से कर पाएँ। तो आपको जो है उत्कर्ष क्लासेस के बारे में हम बताने जा रहे हैं। वैसे मैंने उत्कर्ष क्लासेस के बारे में कई सारे जो है वीडियो में आपको जानकारी दिया हुआ है कि एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से अपना जो Online Courses है वो लेकर तैयारी कर सकते हैं। तो अभी जो है उत्कर्ष क्लासेस का जो प्लेटफॉर्म है उसके माध्यम से एक ऑफर आया हुआ है जिसके माध्यम से इक्कीस से लेकर अट्ठाईस के बीच में अगर आप कोई भी ऑनलाइन कोर्स लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप नीट का तैयारी करना चाहते हैं, जेई की तैयारी करना चाहते हैं, किसी प्रकार का इंजीनियरिंग हो गया या फिर किसी प्रकार की स्कूली परीक्षा की आप तैयारी करना चाहते हैं, तो आप जो है कोर्स में इनरोल कर सकते हैं, जिसमें आपको नब्बे परसेंट तक का जो है डिस्काउंट यहाँ पे देखने को मिलेगा और साथ ही साथ तीन महीने की एक्स्ट्रा जो वैलिडिटी है वो भी आपको देखने को मिलेगा। देखिए, उत्कर्ष क्लासेस के बारे में हम बात करें तो यहाँ पे बेस्ट जो एक्सपर्ट होते हैं ना उनके माध्यम से तैयारी कराई जाती है और उनका जो है गाइडेंस भी आपको देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपको जो है लाइव क्लासेस के साथ आपको रिकॉर्डेड जो क्लासेस होते हैं वो भी देखने को मिलता है और इसमें ऑडियो लेक्चर भी आपको देखने को मिलता है, जिसके माध्यम से अपना बेहतर तैयारी कर सकते हैं। स्मार्ट ई बुक, ई नोट्स, साथ ही साथ डेली क्लासेस का जो पैनल पीडीएफ होता है वो आपको प्रेस्टी के लिए दिया जाता है, जिसमें अनगिनत जो है मल्टी चॉइस क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं। इन कोर्सेज में आपको सेल्फ असेसमेंट की भी सुविधा देखने को मिलती है और साथ ही साथ वीकली टेस्ट भी करवाया जाता है, जिसके माध्यम से अपना जो तैयारी है बहुत ही मजबूत आप कर सकते हैं। तो क्यों ना इस होली को अपने लिए यादगार बनाने के लिए उत्कर्ष के Holi Hungama ऑफर का लाभ उठाएं और मोस्ट अफोर्डेबल प्राइस में कॉम्पिटेटिव एग्जाम की दमदार तैयारी करें। Utkarsh App पर इस Holi Hungama को अभी अवेल करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और अपना जो पसंदीदा कोर्स है उसमें इनरोल करें और 90% तक का छूट पाएँ। Thank you very much. तो टोटल जो है 7000 पदों पे भर्ती निकाले जाने की बात कही जा रही थी, जिसका आप देखेंगे तो पैंसठ सौ कुछ सत्तर पदों पे जो है भर्ती का नोटिफिकेशन यहाँ पे आ चुका है, शॉर्ट नोटिस आ चुका है, जिसको हमको दिखाएंगे क्योंकि आपको मैंने पहले भी वीडियो बनाकर जानकारी दिया था, ठीक है। लेकिन इसमें तीन सौ उनतीस पदों पे आप देखेंगे तो जो एक्सक्लूसिव असिस्टेंस बोल सकते हैं या फिर डेटा एंट्री ऑपरेटर भी उनको बोल सकते हैं, इनके लिए जो है पदों पे भर्ती निकाले जाने की बात कही जा रही थी। जो पोस्ट आप देखेंगे तो ये वाला जो नोटिफिकेशन आया हुआ है उसमें मेंशन नहीं किया गया है। सबसे पहले जो लेखपाल सह IT वाला नोटिफिकेशन आया हुआ है उसको हम क्लियर कर देते हैं, फिर आपको बताएंगे कि इन पदों पे भर्ती जो है कहाँ से निकाली जाएगी, इसका क्या कुछ अपडेट है, क्वालिफिकेशन क्या मांगे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे जो नोटिफिकेशन है यहाँ पे जारी कर दिया गया है, पंद्रह तीन दो हज़ार चौबीस को ही जारी किया गया है, जिसमें आप देखेंगे अकाउंटेंट कम IT assistance यानी कि एक जो है पंचायत में एक जो है IT सहायक काम करेंगे। फिलहाल जो है पंचायत के पदों पे ही भर्ती निकाली गई है। इसमें ब्लॉक और जो जिला लेवल की भर्ती यहाँ पे बताई गई थी कि ब्लॉक में 533 और आपका जिला में छिहत्तर पदों पे भर्ती होगी, इसकी कोई जानकारी इस नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं है, ठीक है। तो केवल जो है पंचायत के लिए एक पंचायत में एक जो है पदों पे यहाँ पे आपका जो है IT सहायक के पदों पे भर्ती होने वाला है। इसके लिए क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग हमने दो वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया था कि आपने बीकॉम किया हुआ है या फिर एमकॉम किया हुआ है या फिर सीए इंटर किया हुआ है तो फॉर्म को भर सकते हैं। हालांकि जो सीए इंटर किए हुए उनको जो है प्रीफरेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी कौन से कैटेगरी में मेल और फीमेल का जो है कितनी भर्ती है इसकी जानकारी आप यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल भर्ती की हम बात करें तो 6570 पदों पे आपका भर्ती होगी, जिसमें से बयालीस सौ सत्तर जो है केवल मेल का रहेगा पोस्ट और तेईस सौ जो है फीमेल का पोस्ट रहेगा। बाकी आपका जो सिलेक्शन होगा, जो इसका सीबीटी एग्जाम होता है उसके भी यहाँ पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो इनका जो ऑनलाइन आवेदन है पंद्रह जो अप्रैल है ग्यारह बजे सुबह में शुरू कर दिया जाएगा और चौदह मई तक जो है फॉर्म को आप भरेंगे। बाकी इनका जो डिटेल्स नोटिफिकेशन है बी जी एस वाई एस का जो ऑफिशियल पोर्टल है वहाँ पे बारह चार को जारी कर दिया जाएगा, जिसमें सभी चीज़ों को मेंशन कर दिया जाएगा। इसमें जो है डिटेल्स में हमने बात किया हुआ, इस वीडियो को नहीं देखे हुए हैं तो चेकआउट कर लेना। बाकी इन्होंने बताया हुआ है कि बीस परसेंट जो है वैकेंसी घट भी सकती है, बढ़ भी सकती है, तो ध्यान रखिएगा।
इन पदों पे जो लगभग सात हज़ार से अधिक जो है पदों पे भर्ती होगी मेरे हिसाब से, क्योंकि अभी ये पोस्ट जो है बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, घटेगा नहीं लेकिन बढ़ेगा, ठीक है। तो लगभग जो है सात हज़ार पदों पे आपका भर्ती होने वाला है IT सहायक की। अब इसमें हमने आपको ये वाला टेंडर वाला नोटिस में दिखाया था कि इसमें जो है डेटा एंट्री ऑपरेटर के जो है पदों पे भी भर्ती निकाले जाने के लिए जो टेंडर निकाला गया था, जिसको तत्काल प्रभाव से कैंसिल कर दिया गया। मैंने जो है वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया ही था कि जो भी इसका टेंडर निकाला गया था ना, उसको कैंसिल कर दिया गया है। और अब जो भर्ती ली जा रही है ना, बी जी एस वाई के ही द्वारा लिया जा रहा है, जो कि आपका संविदा आधारित जॉब होगा, पूरी तरह से सरकारी आपका नौकरी नहीं होगा। तो इसमें जो डेटा एंट्री ऑपरेटर की जो पदों पे भर्ती निकाले जाने की बात कही जा रही थी, उसको जो है इसमें मेंशन नहीं किया गया है। तो समझिए भर्ती जो है किस प्रकार से होगी। देखिए, सबसे पहले हम क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। तो अगर आपने टेन प्लस टू पास कर लिया था, या फिर आपके पास D C A, A D C A plus, जैसे कि टेन प्लस टू के साथ साथ आपके पास डी सी ए और ए डी सी ए का जो है सर्टिफिकेट है, जो कि एनेक्सर टू में इसको मेंशन किया जाएगा। और जो आपका टाइपिंग स्पीड है, ठीक है, हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट और हिंदी में सॉरी इंग्लिश में जो है 30 वर्ड पर मिनट आपका है, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। तीन सौ उनतीस पदों पे आपका भर्ती निकाले जाने की बात बोली गई थी। तो इसका जो है कोई भी अभी अपडेट नहीं है, जैसे कि आप जो नया नोटिस देखेंगे इसमें इसको मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन ध्यान रखेंगे ये भर्ती जो है पंचायत में ही होने वाली है। तो इसके लिए जो है अलग से नोटिफिकेशन आएगा, जो कि ग्राम स्वराज योजना के द्वारा ही नोटिस आएगा। तो अभी जो इसका नोटिस नहीं आया हुआ है, ये भर्ती जो है अलग से आने वाली है, पूरी तरह से अलग जो है भर्ती होने वाली है, अलग से अलग तरह से आपका भर्ती इसका नोटिफिकेशन आएगा। जैसे ही नोटिफिकेशन आता है ना, तो आपको जो है क्लियर करके बता देंगे जो आपका पंचायत में डेटा एंट्री ऑपरेटर की जो तीन सौ उनतीस पदों पर भर्ती होने वाली है, इसमें भी आपका जो है पोस्ट बढ़ सकता है, घट सकता है, इन बातों को ध्यान रखेंगे। तो पहले से कुछ डेटा एंट्री ऑपरेटर जो है ब्लॉक में सॉरी पंचायत में काम कर रहे हैं और तीन सौ उनतीस पदों पे, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि पाँच सौ चौंतीस जो है आपका यहाँ पे ब्लॉक है, ठीक है, आठ हज़ार प्लस जो है आपका यहाँ पे पंचायत है, तो उसमें पहले से बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं और कुछ पदों पे यहाँ पे खाली है कुछ पंचायत में, तो वहीं जो है भर्ती निकाली जाएगी। तो इसका नोटिफिकेशन जो है बहुत ही जल्द आएगा, जिसमें आपको हम क्लियर करके बताएंगे कि हाँ इसके लिए किस तरह से क्या कुछ जानकारी आ रहा है, कब से लेकर जो है कब तक ऑनलाइन मोड में ही फॉर्म फिल किया जाएगा। फिलहाल मैंने इसके रिलेवेंट जो है आपको जानकारी दे दिया हुआ है कि अगर आप IT सहायक के पदों पे भर्ती होना चाहते हैं तो आप पंद्रह अप्रैल से जो है फॉर्म को भर सकते हैं, चौदह मई तक। बाकी बारह तारीख को इनका डिटेल्स नोटिफिकेशन आएगा तो उस पर हम वीडियो बना देंगे, ऑनलाइन फॉर्म फिल करने का भी वीडियो आपको लेकर आएंगे। बाकी जो इन पदों पे भर्ती है, डेटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पे भर्ती है, तो उसकी जानकारी आएगा तो तुरंत अपने website पे या फिर हम अपने यूट्यूब के माध्यम से, वीडियोज के माध्यम से आपको उपलब्ध करवा देंगे। बाकी इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप easy to net dot com पे आके, ठीक है, यहाँ पे जो भी इसका लेखपाल सह I T सहायक वाला पोस्ट है इसको आप ओपन करेंगे, ठीक है। तो इसमें जो है लेखपाल सह I T सहायक का जो शॉर्ट नोटिस है उसको भी हमने यहाँ पे मेंशन करवा दिया हुआ है, और साथ ही साथ जो टेंडर नोटिस आया हुआ था जिसको कैंसिल कर दिया गया, उस नोटिस को भी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। दोनों नोटिस को मैंने जानकारी यहाँ पे उपलब्ध आपको करवाया हुआ है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सभी जानकारी बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश किया हुआ है और आपको बताने की कोशिश किया हुआ है।
कि बाकी जो लेखपाल IT सहायक के पदों पे जो भर्ती निकाली गई है उसका तो फॉर्म आप पंद्रह अप्रैल से भर ही पाएंगे, कोई दिक्कत है नहीं। लेकिन डीओ के पदों पे जो भर्ती है ना वो अलग से आएगी, ठीक है, क्योंकि इसमें मेंशन नहीं किया गया है। तो जैसे ही भर्ती का कोई जानकारी आता है और इसके लिए कोई सूचना जारी किया जाता है तो आपको अपडेट करा दी जाएगी। बाकी जो भी जानकारी मुझे मिला हुआ था उसके बिहाफ पे मैंने आपको सभी जानकारी स्टेप बाय स्टेप करके बताया हुआ है। फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जहां तक मेरी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।